यार फ्री की मिठाई कौन ही खाता है। चलो पूरी कहानी बताता हूँ। तो आज मैंने काफ़ी दिनों के बाद vlog शुरू किया था क्योंकि हमारे घर पे गेस्ट आए हुए हैं और उनमें से कुछ स्पेशल लोग भी हैं। जैसे ये मेरा हारूनाबाद से कज़न है और ये मेरे लाहौर से चाचू आए हैं, जो कि मेरे लिए लाहौर से कुछ भी नहीं लेके आए। और ये यहाँ पर छुप छुप के चीज़ खा रहा था, इसलिए हमने इसको पकड़ के मुर्गा बना दिया। ओ भाई, ऊपर देखने का नहीं। और इसको मुर्गा बनाते ही हम पकौड़े खाने आ जाते हैं। और वाकई में यार पकौड़े तो बहुत मज़े के हैं। तो यहाँ पर हमारे चाचू पकौड़े खाते हुए हमें अपनी लाहौर की कहानियाँ बताने लग जाते हैं, लेकिन हमारा तभी प्लान बन जाता है कहीं घूमने जाने का। पकौड़े तो खा लिए, अब कुछ मीठा हो जाए। अबे तो साइड हटना है, यहाँ vlog शूट हो रहा है। यहाँ पर आ जाती है हमारी BMW जिसमें कि हम घूमने जा रहे हैं। गाड़ी में बैठते ही चाचू की कहानियाँ शुरू। चाचू की कहानियाँ सुन के हमारे पेट में दर्द होने लगता है। यहाँ बहुत अच्छा सनसेट व्यू देखने को मिल जाता है। और vlog में शशके मारना तो बनते हैं ना। और चाचू के काम देखो, टूटी फूटी सड़कों में पूरी BMW लेके जा रहे हैं। और यहाँ की टूटी फूटी सड़कों पे हम आगे बढ़ ही रहे होते हैं, साथ में थोड़ी हवा भी खा रहे होते हैं, लेकिन हमें यहाँ तभी नेट कैफे दिख जाता है। तो यहाँ किसी ने खाना खाया है। आज हम खाएंगे मीठे में थोड़ी बर्फ़ी, और यहाँ की बर्फ़ी बहुत मशहूर है। अब दिखाता हूँ आपको यहाँ की सारी दुकानें। ये पहली, ये दूसरी, स्माइल देख रहे हैं क्योंकि बर्फ़ी जो मिल रही है। ये तीसरी, ये चौथी और ये पांचवी। यहाँ इतनी दुकानें गिनते गिनते थक जाओगे। ये छठी, अब चक्कर आने लग गए, कितनी दुकानें यहाँ पर। और ये सात। यहाँ पर अंकल हमें कहते हैं कि बर्फ़ी टेस्ट करो, तो फ्री का माल हम भी नहीं छोड़ते हैं और इनकी बर्फ़ी टेस्ट कर लेते हैं। और सच में बर्फ़ी तो बहुत मज़े की थी। और पूरी बर्फ़ी खा के दो डब्बा पैक करा के हम अपने घर को निकल जाते हैं। और अभी आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट vlog में। और तो जाते हुए सब्सक्राइब कर देना। Okay bye guys.